Happy Diwali guys, very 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 happy Diwali. तो चलिए दिवाली के दिन बनाते हैं खास लड्डू और बड़े आसानी से, बहुत ही जल्दी बनने वाले झटपट। तो बनाइए आप भी, देखिए कितने मस्त बने हैं ना, बिना चाशनी वाले हमारे खास लड्डू। तो बनाइएगा, देखिए कितने सॉफ्ट, कितने मस्त बने हैं। और आप जब बनाएंगे ना बहुत जल्दी बनेंगे, पूरी परफेक्ट लड्डू की रेसिपी आपको अभी मिलेगी। तो चलिए देखते हैं रेसिपी क्या है। तो देखिए मैंने आधा किलो मैदा और आधा किलो सूजी ली है। देखिए ये अब इसे हम क्या करेंगे, छान लेंगे। तो मैं आपको कटोरी से भी नाप कर बता दूंगी। तो देखिए पहले हम रवा छान लेते हैं, यानी सूजी, इसको हम छान लेंगे। तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। तो इस तरह से पहले हम एक कटोरी नाप लेते हैं। देखिए ये एक कटोरी हमने सूजी ले ली है। अब इसे हम छान लेंगे। तो आप कोशिश कीजिए बारीक छन्नी से आप छान लीजिए। अगर आपकी सूजी मोटी वाली है तो उसे मिक्सी में थोड़ा सा पीस लीजिएगा तो वो बारीक हो जाएगी। अब देखिए ये आधा किलो सूजी बराबर दो कटोरी हमारी भर चुकी है। देखिए पूरा पैकेट खाली हो गया है। तो इसी तरह से हमने, आप या आधा किलो से समझ लीजिए या कटोरी से समझ लीजिए। तो दो कटोरी हमने सूजी ले ली है और दो कटोरी हम मैदा ले लेंगे या फिर आधा किलो। तो इस तरह से आप नाप बना सकते हैं। परफेक्ट मेजरमेंट आपको मिलेगा और परफेक्ट रेसिपी मिलेगी। तो देखिए सूजी को हमने छान लिया, इसे अब अलग निकाल दिया। अब हम मैदा को छान लेते हैं। तो चलिए इसको भी हम गिन के देख लेते हैं कितना है। तो देखिए इस तरह से एक कटोरी मैदा हमने ले लिया है। तो अब इसे भी हम छान लेंगे। तो बस फटाफट से इसे छान लेते हैं। तो गाइस परफेक्ट रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ, बनाइएगा, खाइएगा और हाँ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने बनाए लड्डू मस्त बने कि नहीं। तो देखिए दो कटोरी हमने मैदा छान लिया है। तो ये थोड़ा सा बच गया है, तो इसे भी मैं ले लूँगी क्योंकि आधा किलो सूजी और आधा किलो मैदा परफेक्ट है। लेकिन मैंने आपको कटोरी से नाप कर बताया है, आप चाहे तो दो दो कटोरी करके भी ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से मैदा और सूजी को छान लिया है। अब हम लेंगे पिसी हुई चीनी। तो ये मार्केट वाली ही पिसी हुई चीनी है, आप चाहे तो घर में भी चीनी को मिक्स मिक्स के जार में डालकर पीस सकते हैं। तो मैंने ये मार्केट वाली ही चीनी ले ली है। तो देखिए इस तरह से इसके अंदर गुठलियाँ रहती है, तो इसे हम इस तरह हाथों से तोड़ लेंगे। और गुठलियों को तोड़ने के बाद, छानने के बाद आप मेजरमेंट कीजिएगा। मैं तो अभी ऐसे ही कर रही हूँ, लास्ट में और मैं अंदाज से भी आपको बता दूँगी कि कितना हमें इसमें चीनी चाहिए। तो चीनी, पिसी हुई चीनी हमको डेढ़ कप चाहिए। तो हम देखिए इस तरह से हम छान लेते हैं।
तो मैं इसे एक्स्ट्रा ही छान कर रख लूँगी ताकि हमको लास्ट में दोबारा से छानने की ज़रूरत ना पड़े। तो इसीलिए देखिए ये दो कटोरी भी हम इसे छान लेते हैं। वैसे दो कटोरी की ज़रूरत नहीं है, डेढ़ कटोरी काफ़ी है, लेकिन फिर भी मेजरमेंट मैं आपको और आगे बता दूँगी। तो देखिए इस तरह से हमने दो कटोरी से थोड़ा कम लिया है, देखिए, है ना, बस इसी तरह से। और इसके अंदर गुठलियाँ है ना, तो थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है गुठलियों की वजह से, इसीलिए मैं बता रही हूँ आपको। तो देखिए इस तरह से हमने इसको छान लिया है। अब इसे हम छान कर साइड में रख देंगे, इसकी ज़रूरत हमें लास्ट में है, तो इसे हम रख लेते हैं। आप चाहे तो इस तरह से छानने के बाद भी इसे गिन सकते हैं। अब लेंगे घी। तो घी भी आप क्वांटिटी कितनी चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगी। फ़िलहाल हम एक कटोरी ये घी ले रहे हैं, देखिए। तो हमें घी भी डेढ़ कटोरी ही लगा है पूरी रेसिपी में, लेकिन फिर भी आपको मैं आगे और बताऊंगी कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है। हमें सारा का सारा इकट्ठा नहीं डालना है। तो देखिए इस तरह से हम कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिए हैं। अब इसमें हम आधा घी डाल लेंगे, यानी आधा कटोरी घी इसमें हम ऐड कर देंगे। अब इसको गर्म कीजिएगा और हाँ, धीमी आंच, घी को गर्म करने के बाद गैस को धीमा कर दें। और अब इसमें हम ये डालेंगे मैदा। तो ये मैदा मैंने पूरा आधा किलो पूरा छान लिया था और मैं इसे पूरा का पूरा ही ले लूँगी। आपको अगर चा, आप चाहे तो इसको आधा आधा करके भी भून सकते हैं। किसी किसी को नहीं होता है इकट्ठा भुनना, तो आप आधा आधा कर कर भी भून सकते हैं, लेकिन मैं पूरा ही कर ले रही हूँ। इससे है ना जल्दी भी हो जाएगा और रेसिपी भी बहुत जल्दी बन जाएगी। तो देखिए इस तरह से इसको ऐसा मिक्स करते हुए इसके अंदर जब हम घी में इसको मिलाएंगे ना तो छोटी छोटी ऐसी गुठलियाँ लगेंगी आपको। तो बस भूनते हुए इसको मिल मिक्स करते जाइए और वो गुठलियों को भी इस तरह से चम्मच की सहायता से थोड़ा सा पीस मतलब मेल्ट करते जाइए, वो तो हो जाता है। अब देखिए बाद में भी हमने अभी एक सेकेंड स्टेप है जिसमें हमने ये थोड़ा सा घी और मिला दिया है, थोड़ा सा और बचा लिया। अब बस ऐसे ही हमें लगातार चलाते हुए इसे भून लेना है और ये सारा स्टेप हमें धीमी आंच पर ही करना है गाइस। आप कोशिश करें कि एक मोटे तले की कढ़ाई लें और उसमें भुनें, उससे क्या होता है ना, ये आसानी से भुन जाता है और नीचे भी नहीं लगता है और हमारा काम भी आसान हो जाता है। तो इसी तरह से आप मोटे तले की कढ़ाई लेकर भून लीजिएगा। तो देखिए अब आ रहा, अब ये इसका कलर चेंज हो चुका है और हमारा मैदा जो है वो भुन चुका है। अब इसे हम अलग निकाल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने एक बड़ी सी परात ले ली है और उसमें हम इसे निकाल लेते हैं। आप एक ऐसे ही बड़ा सा बर्तन ले लीजिए और उसमें इस तरह से निकाल लीजिएगा। अब इसे मैं सारा निकाल लेती हूँ। आप क्या करेंगे, इसी कढ़ाई में हम जो बचा हुआ घी था ना उसे डालेंगे और उसमें हमें और घी चाहिए। तो देखिए आपको दिखाते हुए और आगे कितना घी चाहिए। तो जितना हमने इसमें डाला है उस, उस उतना ही घी हमें और लगेगा। देखिए इस तरह से। तो इसे भी आप समझ लीजिए कि आधा कटोरी घी हमने अब सेकेंड या थर्ड स्टेप पे अब डाला है। तो इसमें हम डालेंगे अब सूजी।
तो देखिए घी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम सूजी को मिला देते हैं। अब सूजी को हमें उसी तरह से धीमी आंच पर ही हमें भूनना है। तो गाइज़ आपको अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ऐसे ही आसान रेसिपीज़ मैं आपके लिए हमेशा लाती रहूँगी। तो प्लीज़ गाइज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती है। तो प्लीज़ कमेंट भी कीजिएगा। तो देखिए अब थोड़ा सा और घी हमने इसमें मिला दिया है। ये अब इतना ही लास्ट हमें घी मिलाना है। तो हमें पूरा यानी पूरी जो लड्डू हम बना रहे हैं इसमें आप हमें समझ लीजिए कि पौना दो कटोरी घी हमें लगा है, या अगर आप नाप कर हम ले लेते हैं तो डेढ़ कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा, बस दो कटोरी ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए पौना दो कटोरी हमने घी इसमें मिला लिया है। इतना काफ़ी है। वैसे डेढ़ कटोरी में भी हो जाते हैं, लेकिन क्या होता है ना, लड्डुओं को बनाने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए पौना दो कटोरी परफेक्ट है। तो ये हमारी परफेक्ट रेसिपी बिल्कुल तैयार होगी। तो देखिए अब हमारी सूजी भी भुन चुकी है। तो चलिए अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं सूजी और मैदा को। तो इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा और हाँ, ध्यान रखिएगा कि ये गर्म है और इसे हमें हमें ये सारा प्रोसेस गर्म में ही करना है। तो अब इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। जी हाँ, थोड़ा सा इलायची पाउडर आप चाहे तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये है थोड़ा सा जायफल का पाउडर है, बस दो पिंच, इतना ही, ज़्यादा नहीं डालिएगा, इतना ही काफ़ी है। और बस इसे मिला दीजिएगा। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स को कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन हमें ना ये सिंपल ही अच्छे लगते हैं। तो आप चाहे तो काजू बादाम को थोड़ा सा ददरा पीस के इसमें डाल दीजिएगा। अब देखिए ये दो कटोरी चीनी मैंने छान ली थी, तो अब उसमें से हम थोड़ा थोड़ा करके इसे ऐड करेंगे। और याद रखिएगा दो कटोरी हमें नहीं लगने वाली है, हमें सिर्फ डेढ़ कटोरी ही चीनी लगेगी। इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि मैंने दो कटोरी छान ली थी क्योंकि उसके अंदर गुठलियाँ थी ना, इसलिए वो दो कटोरी भरी हुई थी। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि अगर आप चीनी ले रहे हैं तो छानने के बाद इसे आप कटोरी के नाप से कर लीजिएगा। तो ये देखिए अब ये लास्ट इतना देखिए हमारे आधा कटोरी ये बच चुकी है, बस हम इतना ही ऐड करेंगे। तो हमें इतनी ही चीनी लगेगी, तो हमें डेढ़ कटोरी चीनी लगी है। सारा मेजरमेंट, सारा नाप मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब इसको हम अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेते हैं, बिल्कुल इसी तरह से, इस तरह से इस बर्तन में से छुड़ाकर और अब हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत जल्दी बनते हैं गाइस ये लड्डू, आप एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए अब बनाते हैं लड्डू।
तो देखिए इस तरह से थोड़ा सा हम लड्डू जितना आपको बड़ा चाहिए उस हिसाब से आप इसमें ये ले लीजिए और बस इसी तरह से आप बना लीजिएगा। तो देखिए कितने जल्दी से बन गया ना हमारा लड्डू, बहुत जल्दी बनते हैं गाइस। और ये परफेक्ट रेसिपी है, इससे आपके सूजी के लड्डू बिल्कुल नहीं बिगड़ेंगे। और देखिए बिना चाशनी के है, बहुत अच्छे लगते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चाशनी बनाने का झंझट भी नहीं। अगर आपको चाशनी वाले लड्डू बनाना है तो वो भी वीडियो में डाल चुकी हूँ, आप वो वीडियो देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूँगी। तो देखिए हमने लड्डू दो बना लिए, अब देखिए सारे के सारे हमने बना लिए हैं। तो देखिए हमारे लड्डू कितने परफेक्ट बने हैं ना, बिल्कुल एक जैसे। तो आप भी इसी तरह से लड्डू बनाइए, खाइए और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अब देखिए वैसे तो मैं तोड़कर आपको शुरू में ही बता चुकी हूँ, फिर भी ये देखिए एक बार और बता देती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट, कितने नरम मुलायम और कितने आसानी से टूट रहे हैं ना, और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और जिनको ज़रूरत है वीडियो की, जिनको रेसिपी की ज़रूरत है उनको शेयर ज़रूर कीजिएगा गाइस। तो आप भी इसी तरह से लड्डू बनाइए, खुशियों का त्यौहार है दिवाली, इसको मनाइए खुशियों से। और हाँ, हमें भी याद रखिए। और चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, तो सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी को भी प्रेस कर दीजिए। तो हम अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Bye bye guys.